StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable. Lenin versus Stalin. Welcome to StudyIQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, आज की कहानी है ट्वेंटियथ सेंचुरी के दो सबसे इन्फ्लुएंशियल फिगर्स vladimir lenin और joseph stalin की। 1917 में हुए रशियन रेवोल्यूशन के बाद दुनिया का पहला कम्युनिस्ट स्टेट सेटअप हुआ, सोवियत रशिया रिपब्लिक। इस रेवोल्यूशन के जनक थे vladimir lenin. इसके पहले रशिया में एक एब्सोल्यूट मोनार्की यानी एक राजतंत्र था, जिस पर रोमानोव डायनेस्टी रूल किया करती थी। 1924 में lenin की डेथ के बाद उनके सक्सेसर बने joseph stalin, जो कहने को तो lenin के रास्ते पर चल रहे थे, लेकिन दरअसल वो lenin की फिलॉसफी को तोड़ मरोड़ कर अपने निजी मकसद को पाने में लग गए और आगे चलकर उन्होंने रशिया में डिक्टेटरशिप यानी तानाशाही कायम की। उनका नाम आज इतिहास के सबसे निर्दयी शासकों में लिया जाता है, जो लाखों लोगों की मृत्यु का कारण बने। कार्ल मार्क्स को अपना आदर्श मानने वाले lenin और stalin देखने पर तो Communism के प्रचारक नजर आते हैं, लेकिन दोनों के विचारों में काफी भिन्नता है। आज की इस कहानी में हम lenin और stalin के इन्हीं आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस के बारे में चर्चा करेंगे। आइडियोलॉजीज को समझने से पहले हम रशियन रेवोल्यूशन से लेकर lenin और stalin के राइज पर एक नजर डालेंगे। शुरू करते हैं vladimir lenin से, जहां हम रशियन रेवोल्यूशन में उनके रोल पर भी बात करेंगे। Russian revolution and lenin. दोस्तों, रशियन रेवोल्यूशन दरअसल 1917 में हुए कई रेवोल्यूशंस को एक साथ बोला जाता है। 1917 के पहले सदियों से रशिया एक मोनार्की रूल में था, यानी एक राजतंत्र था, जहां लोअर क्लास के लोग गरीबी से जूझ रहे थे। वर्ल्ड वॉर वन के दौरान हुए फैमिन और लाखों लोगों की मृत्यु के चलते लोगों में तनाव बढ़ चुका था। जल्द ही लोगों की प्रोटेस्ट के कारण वहां के जार या मोनार्क निकोलस द सेकेंड को अपनी सत्ता छोड़नी पड़ी, जिसके बाद एक प्रोविंशियल गवर्नमेंट का गठन किया गया। इसके बाद आया अक्टूबर रेवोल्यूशन, जिसमें vladimir lenin की बोल्शेविक पार्टी ने इस प्रोविंशियल गवर्नमेंट को हटाकर सोवियत रशियन रिपब्लिक का फॉर्मेशन किया। लेकिन सवाल यह आता है कि आखिर lenin थे कौन, कैसे वो इतने बड़े रेवोल्यूशन के लीडर बन गए थे? आइए जानते हैं vladimir lenin के बारे में। दोस्तों, vladimir lenin का जन्म 22 अप्रैल 1870 में एक अपर मिडिल क्लास फैमिली में हुआ। 17 साल की उम्र से ही रेवोल्यूशनरी सोशलिस्ट पॉलिटिक्स की तरफ उनकी रुचि जागने लगी। रशियन एम्पायर के खिलाफ उन्होंने प्रोटेस्ट्स करने भी शुरू कर दिए, जिसकी वजह से उन्हें यूनिवर्सिटी से भी निकाल दिया गया।
1893 में वो सेंट पीटर्सबर्ग मूव कर गए, जहाँ वो एक मार्क्सिस्ट एक्टिविस्ट बन गए। 1897 में lenin को सेडिशन यानी राजद्रोह के आरोप में अरेस्ट कर लिया गया और साइबेरिया एग्जाइल पर भेज दिया गया। एग्जाइल के बाद वो वेस्टर्न यूरोप मूव कर गए, जहाँ वो Russian social democratic labour party के थियरिस्ट बन गए, जो कि एक मार्क्सिस्ट पार्टी थी। 1903 में lenin ने बोल्शेविक्स नाम का एक फैक्शन यानी गुट बनाया और 1912 में बोल्शेविक्स ने अपनी खुद की एक पार्टी का गठन किया। lenin ने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को एक रेवोल्यूशन में कन्वर्ट करने की कोशिश की, जहाँ वो कैपिटलिज्म को हटाकर एक सोशलिस्ट स्टेट का फॉर्मेशन करना चाहते थे। फरवरी 1917 में रशियन रेवोल्यूशन की शुरुआत हुई। इस पहले फेज में रशिया की मोनार्की जार रूल का अंत हुआ, जिसके बाद रशिया अस्थायी हो गया। कोई भी लीडर न दिखाई देने पर एक प्रोविंशियल गवर्नमेंट का फॉर्मेशन किया गया। इस दौरान lenin रशिया के बाहर थे। फरवरी रेवोल्यूशन की खबर सुनते ही वो रशिया वापस आए और अक्टूबर रेवोल्यूशन में उनकी बोल्शेविक पार्टी ने प्रोविंशियल गवर्नमेंट का तख्ता पलट किया और एक नए स्टेट का जन्म हुआ। रेवोल्यूशन के बाद सोवियत रशिया सिविल वॉर की चपेट में आ गया, जो 1922 तक चली। सिविल वॉर खत्म होने के बाद स्टेट को रन करने के लिए lenin ने कई सोशल और इकोनॉमिक पॉलिसीज बनाई, लेकिन जल्द ही 1924 में उनकी हार्ट अटैक से मृत्यु हो गई और उनके सक्सेसर बने joseph stalin. Lenin की बोल्शेविक पार्टी में stalin भी अच्छी पोजीशन पर थे। आइए देखते हैं उनके राइज के बारे में। Rise of joseph stalin. दोस्तों, joseph stalin का जन्म 18 December 1878 में आज के जॉर्जिया में एक गरीब परिवार में हुआ। शुरू में वो Russian social democratic labour party के न्यूज़पेपर एडिटर थे। जल्द ही उन्होंने बोल्शेविक ग्रुप के लिए फंड्स इकट्ठा करना शुरू किया। रॉबरीज, किडनैपिंग्स और प्रोटेक्शन रैकेट्स के तरीकों से उन्होंने फंडिंग शुरू की। 1917 की अक्टूबर रेवोल्यूशन के बाद उन्होंने पॉलिट ब्यूरो को ज्वाइन किया, जो lenin गवर्नमेंट की गवर्निंग बॉडी थी। 1917 से 1922 के बीच हुई सिविल वॉर और रेड टेरर में उन्होंने एक अहम मिलिट्री लीडर की भूमिका निभाई। दोस्तों, रेड टेरर lenin की पॉलिसी थी जहाँ वो सभी पुराने गवर्नमेंट ऑफिशियल्स और ऑपोजिशन मेंबर्स को सूली पर चढ़ा देते। यहाँ तक कि रॉयल फैमिली के मेंबर्स को भी नहीं छोड़ा गया। कहा जाता है कि lenin को इस भयानक पॉलिसी का सुझाव stalin ने ही दिया था। lenin के रूल के दौरान stalin पार्टी के जनरल सेक्रेटरी की पोजीशन पर थे। 1921 में उन्होंने जॉर्जिया का इन्वेजन भी किया और वहाँ भी एक सोशलिस्ट गवर्नमेंट को बैठा दिया। 1924 में पार्टी की कमान संभालने के बाद उन्होंने एक एक करके पार्टी में अपने ओपोनेंट्स को आइसोलेट कर दिया और बाहर निकाल दिया।
1928 तक stalin ने पार्टी पर पूरी तरह कंट्रोल स्थापित कर लिया, लेकिन पार्टी के कुछ लोग अभी भी उनको हटाना चाहते थे। शक के माहौल में 1934 में stalin ने एक हाई रैंकिंग ऑफिशियल सर्गेई किरोव का कत्ल करवा दिया। 1936 तक उनका पागलपन हद पार कर गया और उन्होंने ग्रेट पर्ज को मंजूरी दे दी। 1938 तक चले इस कैंपेन में stalin ने अपने ऑपोजिशन से जुड़े सभी लोगों को मरवा दिया। हर जगह एग्जीक्यूशंस, मैसेकर्स, मास मर्डर और एथनिक क्लेंजिंग देखने को मिली। कैंपेन के दौरान करीब 7 से 12 लाख लोगों ने अपनी जान गंवाई। इस कैंपेन में मिलिट्री भी इन्वॉल्व थी। 1953 में stalin की डेथ हुई और उनका रूल खत्म हुआ। दोस्तों, lenin और stalin के कारनामों से आप दोनों के कैरेक्टर का अंदाजा लगा ही सकते हैं। आइए अब डिटेल में देखते हैं lenin और stalin के बीच आइडियोलॉजिकल और पॉलिटिकल डिफरेंसेस के बारे में। Differences between Lenin and Stalin. दोस्तों, 1917 के रेवोल्यूशन के बाद lenin ने कई पॉलिसीज बनाई जिन्हें हम लेनिनिज्म बोलते हैं। वहीं दूसरी तरफ stalin की पॉलिसी को स्टालिनिज्म बोला जाता है। दोनों ही अपनी आइडियोलॉजीज का ओरिजिन कार्ल मार्क्स को बताते हैं। सबसे पहले देखते हैं लेनिनिज्म के बारे में। लेनिनिज्म, रशियन रेवोल्यूशन के बाद लेनिनिज्म ही सोवियत रशिया के गवर्नेंस का बेसिस था। इस फिलॉसफी के हिसाब से Communism को सेटअप करना फाइनल मोटिव था। Communism तक पहुँचने के लिए डिक्टेटरशिप ऑफ प्रोलेटेरिएट को स्थापित करना पहला एम था। वर्किंग क्लास के लोगों को एक साथ प्रोलेटेरिएट कहा जाता है। ऐसी गवर्नमेंट को लीड करने के लिए एक रेवोल्यूशनरी वैनगार्ड पार्टी का गठन किया जाना था जो प्रोलेटेरिएट्स को लीड करने वाली थी। इसके अलावा सोशलिस्ट मोड ऑफ प्रोडक्शन को एस्टैब्लिश करना था। कार्ल मार्क्स इस मोड ऑफ प्रोडक्शन के बारे में डिटेल नहीं दे पाए, इसलिए ये दारूमदार अब lenin पर था। वैनगार्ड पार्टी का कॉन्सेप्ट मार्क्सिस्ट थियरी में lenin का सबसे इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन था। इसके हिसाब से वर्किंग क्लास स्टेट के लीडर्स नहीं हो सकते थे, बल्कि एक सेंट्रल ऑर्गेनाइजेशन जिसमें इंटेलेक्चुअल्स होते वही गवर्नमेंट को लीड कर सकती थी। यानी ये वैनगार्ड पार्टी ही वर्कर्स के बिहाफ पर पॉलिसीज बनाती और गवर्नमेंट को रन करती, और यहीं से मार्क्स और lenin की आइडियोलॉजीज में डिफरेंस दिखाई दिया। lenin का मानना था कि ये वैनगार्ड पार्टी ही स्टेट की पॉलिसीज बनाएगी, फिर चाहे वर्कर्स उसका सपोर्ट करें या नहीं। यानी लेनिनिज्म एक तरह से अथॉरिटेरियनिज्म था, जहाँ एक सोशलिस्ट पार्टी ही स्टेट को गवर्न करने वाली थी और अपने मोटिव्स को पाने के लिए चाहे कितनी भी हिंसा करनी पड़े, lenin ने उसको भी मंजूर किया। स्टेट की रिप्रेसिव पावर्स का इस्तेमाल कंट्री को ट्रांसफॉर्म करने के लिए किया जाने लगा। जार्स की रॉयल फैमिली से उनकी वेल्थ छीन ली गई। इकोनॉमी की बात करें तो lenin ने सबसे पहला स्टेप लिया डिक्री ऑन लैंड।
इसके तहत प्राइवेट प्रॉपर्टी को अबॉलिश कर दिया गया और लैंड को पेजेंट्स में रीडिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया। दूसरा स्टेप था वॉर Communism. इस पॉलिसी को lenin ने सिविल वॉर के दौरान एनफोर्स किया था। सिविल वॉर के दौरान पार्टी की आर्मी रेड आर्मी के पास वेपन्स और फूड का स्टॉक मेंटेन रखने के लिए इस पॉलिसी को अपनाया गया था, जिसमें सभी इंडस्ट्रीज को नेशनलाइज कर दिया गया और फॉरेन ट्रेड पर भी स्टेट का कंट्रोल बनाया गया। वर्कर्स का स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन, स्ट्राइक्स पर बैन जैसी पॉलिसीज इसके तहत अडॉप्ट की गईं। और तो और सभी प्राइवेट एंटरप्राइजेस को बैन कर दिया गया। 1921 में सिविल वॉर के खत्म होने के बाद lenin ने नेशनल इकोनॉमिक पॉलिसी को बनाया। ये एक मार्केट ओरिएंटेड इकोनॉमिक पॉलिसी थी जिसमें फ्री मार्केट और कैपिटलिज्म को भी जगह दी गई, लेकिन स्टेट कंट्रोल के साथ। स्मॉल और मीडियम साइज्ड प्राइवेट एंटरप्राइजेस को मंजूरी दी गई, लेकिन बड़ी इंडस्ट्रीज, बैंक्स और फॉरेन ट्रेड पर अभी भी फुल स्टेट कंट्रोल था। यह पॉलिसी 1928 तक चली। दोस्तों, ये थी lenin की पॉलिसीज जो आगे चलकर मार्क्सिज्म लेनिनिज्म के नाम से प्रसिद्ध हुई। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं stalin की पॉलिसीज के बारे में, जिसे हम स्टैलिनिज्म भी कहते हैं। स्टैलिनिज्म। दोस्तों, स्टैलिनिज्म कोई आइडियोलॉजी नहीं थी, बल्कि वो सिर्फ stalin के थॉट्स और पॉलिसीज को बोला जाता है। stalin अपनी रेजीम को मार्क्सिज्म लेनिनिज्म पर बेस्ड बताते थे, लेकिन कुछ हिस्टोरियंस का मानना है कि stalin की पॉलिसीज lenin से एकदम अलग थीं। stalin की पॉलिसीज में इंक्लूडेड थी one party totalitarian policy state, जहां सिर्फ एक ही पार्टी रूल करती और कोई भी ऑपोजिशन नहीं होता। Rapid industrialisation, socialism in one country, जिसके तहत सबसे पहले सोशलिज्म को अपनी ही कंट्री में स्ट्रांग करना था, न कि पूरी दुनिया में। कलेक्टिवाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर, जिसके तहत लैंड और एग्रीकल्चर लेबर को एक बड़े से संगठन में बांध दिया गया और जो भी इसको अपोज करता उसका stalin या तो कत्ल करवा देते या फिर उन्हें साइबेरिया में डिपोर्ट कर देते। ऐसा बताया जाता है कि 1932-33 के बीच फैमिन से लगभग एक करोड़ से ऊपर लोगों की मृत्यु हो गई। इस फैमिन को होलोडोमोर कहा जाता है। 1928 तक stalin ने पार्टी में एब्सोल्यूट कंट्रोल एस्टैब्लिश कर लिया। जिन लोगों को भी वो थ्रेट के रूप में देखता उनको एनिमी अनाउंस कर दिया जाता। इसमें इंक्लूडेड थे political dissidents, non Soviet nationalists, bourgeois यानी कैपिटलिस्ट क्लास और वो सभी लोग जो उनकी पॉलिसीज को अपोज करते। Mass arrests, trials, executions, imprisonment, concentration camps जैसे एक आम बात हो चुकी थी। उनकी क्रूरता की सीमा नहीं थी। ग्रेट पर्ज के बारे में तो हम देख ही चुके हैं। उनकी रेजीम में रिलीजियस पर्सिक्यूशन और एथनिक क्लेंजिंग भी करवाई गई। joseph stalin एक ऐसे तानाशाह बन गए जिन्होंने अपने मकसद को पाने के लिए हर तरह के गलत काम किए। उनका मानना तो यही था कि वो lenin के नक्शे कदम पर चल रहे हैं, लेकिन क्या ये सच है? क्या वो वाकई में lenin की पॉलिसीज को फॉलो कर रहे थे? Leninism and Stalinism.
दोस्तों, कुछ इतिहासकारों का मानना है कि Stalin Lenin की पॉलिसीज के नेचुरल सक्सेसर थे। उनका कहना है कि Stalin Lenin के ही नक्शे कदम पर चलते रहे और उनकी पॉलिसीज को ही इंप्लीमेंट किया। यानी देखा जाए तो Lenin ने ही Stalin के राइज की फाउंडेशन क्रिएट की। Red terror, one party state जैसी पॉलिसीज को Lenin ने ही इंट्रोड्यूस किया, जिसका फायदा आगे चलकर Stalin ने उठाया। लेकिन कुछ इतिहासकार ऐसे भी हैं जो Lenin और Stalin को अलग-अलग मानते हैं। उनका मानना है कि भले ही Stalin की पॉलिसीज Lenin के द्वारा ही बनाई गई थी, लेकिन फिर भी Stalin Lenin के द्वारा दिए गए इंस्ट्रक्शंस के खिलाफ काम कर रहे थे। Lenin अपनी पार्टी की रिस्पेक्ट करते थे और पार्टी को साथ लेकर चलते थे। वहीं दूसरी तरफ Stalin ने अपनी ही पार्टी मेंबर्स पर अटैक करना शुरू कर दिया था। उन्हें ही दुश्मन माना और एक एक करके उन्हें रास्ते से हटाते गए। यानी Stalin ने टेरर पॉलिसीज को पार्टी के अंदर इंप्लीमेंट करना शुरू कर दिया, जो Lenin पार्टी के बाहर इंप्लीमेंट करते थे। लेनिन्स टेस्टामेंट डॉक्यूमेंट में Lenin ने Stalin को पार्टी पोजीशन से रिमूव करने का सजेशन भी दिया। उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि Stalin के पास जरूरत से ज्यादा पावर है जो पार्टी के लिए डेंजरस हो सकती है। Lenin और Stalin में एक डिफरेंस और दिखाई देता है पार्टी की वर्किंग में। जहां एक तरफ Lenin ने इंटेलेक्चुअल्स को पार्टी में जगह दी जिससे वो हर डिसीजन एक्सपर्ट्स के सुपरविजन में ले सकें, वहीं दूसरी तरफ Stalin के रूल में इंटेलेक्चुअल्स की जगह पार्टी वर्कर्स और ऑर्गेनाइजर्स ने ले ली, जिनके लिए डिस्कशंस का कोई महत्व नहीं था। उनके लिए पावर को एक्सरसाइज करना ही बस इंपॉर्टेंट था। ये पार्टी वर्कर्स बिना किसी क्वेश्चन के Stalin की पॉलिसीज को एक्सेप्ट कर लेते थे, लेकिन पार्टी को अपने आप में एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन मानते थे जहां लोगों को एडमिनिस्ट्रेशन के लिए ट्रेन किया जाता था। Lenin एक ऐसी यूनिफाइड सोसाइटी बनाना चाहते थे जहां कोई भी क्लास डिवाइड नहीं होता और प्रोडक्शन लोगों के हाथ में होता। वहीं दूसरी तरफ Stalin रशिया को एक मॉडर्न इंडस्ट्रियल पावर हाउस बनाना चाहते थे जहां गवर्नमेंट सभी इंडस्ट्रीज को कंट्रोल करती, क्योंकि Stalin खुद एक डिक्टेटर बन चुके थे, इसलिए इनडायरेक्टली वो ही इंडस्ट्रीज पर कंट्रोल करना चाहते थे जो मार्क्सिज्म और लेनिनिज्म दोनों ही पॉलिसीज के खिलाफ था। ये बात सच है कि Lenin अपने मकसद में कामयाब होने के लिए वायलेंस का भी रास्ता लिया करते थे, यानी Lenin the ends justify the means की मेंटालिटी में बिलीव करते थे। उनका मानना था कि Communism को पाने के लिए वायलेंस का यूज भी जस्टिफाइड है, लेकिन Stalin वायलेंस का इस्तेमाल अपने पर्सनल मोटिव के लिए करने लगे थे। कई बार तो उन्होंने जरूरत से ज्यादा वायलेंस का यूज किया। Communism के साथ वो अपना रूल भी खोना नहीं चाहते थे और उनकी यही सोच उन्हें Lenin से अलग बनाती थी। दोस्तों, यही कुछ डिफरेंसेस थे जो Lenin को Stalin से अलग बनाते थे। कंक्लूजन।
Lenin और Stalin भले ही एक ही चीज के लिए लड़ रहे थे, लेकिन उनके तौर तरीके एकदम भिन्न थे। थियोरेटिकल आइडियाज को इंप्लीमेंट करने के दोनों के रास्ते अलग थे। एक तरफ Lenin सिर्फ Communism के लिए लड़ रहे थे, तो दूसरी तरफ Stalin Communism के साथ अपने खुद के एम्बिशंस भी पूरा करना चाहते थे। Lenin हो या Stalin, दोनों की ही पॉलिसीज को मॉरल तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन Stalin एक क्रूअल और ईवल डिक्टेटर बन गए। आज Lenin इंटरनेशनल कम्युनिस्ट मूवमेंट के प्रोमिनेंट फिगर माने जाते हैं। सोशलिज्म के सपोर्टर्स आज उन्हें चैंपियन मानते हैं, लेकिन उनके क्रिटिक्स उन्हें भी एक डिक्टेटर मानते हैं। लेकिन एक बात तो सच है कि दोनों के रूल में मास किलिंग्स, फैमिन और पॉलिटिकल रिप्रेशन देखने को मिले। दोनों ही लाखों लोगों की मृत्यु का कारण बने। ये कहना गलत नहीं होगा कि ना ही Lenin और ना ही Stalin के रेवोल्यूशन ने वर्कर्स के सपनों को साकार किया। StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।